प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात विषय विज्ञान के अंदर अध्याय सात जंतुओं और पादपों में परिवहन के प्रश्नोत्तर करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, परिसंचरण तंत्र किसे कहते हैं? तो हृदय और रक्त वाहिनियाँ संयुक्त रूप से हमारे शरीर का परिसंचरण तंत्र बनाती है। इसके बाद में रक्त क्या है, रक्त के घटकों का वर्णन करो। तो प्यारे बच्चों, रक्त क्या है? रक्त एक तरल पदार्थ है जो रक्त वाहिनियों में बहता है। यह तरल संयोजी ऊतक है। रक्त के घटक तो प्लाज्मा, यह रुधिर का तरल भाग है जो हल्के पीले रंग का होता है और इसके अंदर तीन प्रकार की कोशिकाएं निलंबित होती है। पहली है लाल रक्त कोशिकाएं जिसको आरबीसी कहते हैं, इनमें हीमोग्लोबिन होता है। मनुष्य में हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का वाहक होता है, मतलब हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है। इसके बाद में श्वेत रुधिर कोशिकाएं, ये सफ़ेद रंग की होती है। ये कोशिका अमीबा के आकार की होती हैं। ये कोशिकाएं हानिकारक जीवाणु और मृत कोशिकाओं को अंतर्ग्रहण करके उन्हें नष्ट कर देती है। तो मतलब ये रोगाणु को नष्ट करने के काम आती है। इसके बाद में पट्टिकाणु प्लेटलेट्स कणिकाएं, ये चोट लगने के समय रुधिर का थक्का जमाने में मदद करती है, जिससे मूल्यवान तरल रुधिर की हानि नहीं हो पाती। तो इस तरीके से ये रक्त के घटक हैं। रक्त के घटक क्या है? प्लाज्मा, रुधिर का तरल भाग पीला जो पीले रंग का होता है। इसके अंदर तीन प्रकार की कोशिकाएं होती है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। इसके बाद में धमनियों और शिराओं में क्या अंतर है? धमनियां फुफ्फुस धमनियों को छोड़कर ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को हृदय के शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाती है, जबकि शिराएं फुफ्फुस शिराओं को छोड़कर कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक ले जाती हैं। तो धमनियां जो होती है उसके अंदर शुद्ध रक्त बहता है और शिराओं के अंदर अशुद्ध रक्त बहता है। नाड़ी स्पंदन दर को परिभाषित करें। विश्राम की अवस्था में किसी स्वस्थ व्यक्ति की स्पंदन दर सामान्यतः कितनी होती है? नाड़ी में प्रति मिनट स्पंदों की संख्या स्पंदन दर कहलाती है। विश्राम की अवस्था में किसी स्वस्थ वयस्क व्यक्ति की स्पंदन दर बहत्तर से अस्सी स्पंदन प्रति मिनट होती है। रक्तवाहिनियाँ क्या होती है? रक्तवाहिनियों के नाम लिखें। तो रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाने और रक्त को वापस हृदय में लाने वाली वाहिकाओं को रक्तवाहिनियाँ कहते हैं। धमनियाँ, शिराएं, केशिकाएं रक्तवाहिनियाँ हैं। हृदय स्पंदन क्या है? हृदय का लयबद्ध संकुचन और उसके बाद होने वाले लयबद्ध विश्रांति को हृदय स्पंदन कहते हैं। हृदय स्पंद को मापने वाले यंत्र का नाम क्या होता है? तो प्यारे बच्चों, हृदय स्पंदन को मापने वाले यंत्र का नाम होता है स्टेथोस्कोप।
इसके बाद है शरीर के सभी अंगों को रक्त की आवश्यकता क्यों होती है? तो रक्त की आवश्यकता के कारण क्या है? इसके द्वारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। यह पोषक तत्व एंजाइम तथा हार्मों का हार्मोनों का परिवहन करता है। यह अपशिष्ट पदार्थों का स्थानांतरण करता है। यह शरीर के ताप का संतुलन बनाए रखता है। इसलिए सभी अंगों को रक्त की आवश्यकता होती है। रक्त का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? तो रक्त में लाल वर्णक हीमोग्लोबिन के कारण लाल दिखाई देता है। हृदय के कार्य लिखें। हृदय के कार्य क्या है? हृदय शरीर के सभी भागों में रक्त का संचार करता है। यह शरीर के विभिन्न भागों में कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को एकत्रित करता है। यह कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को ऑक्सीजन युक्त करने के लिए फेफड़ों में भेजता है। ऑक्सीजन पोषक तत्व हार्मोनों का स्थानांतरण भी हृदय द्वारा रक्त संचार के कारण होता है। क्या होगा यदि रक्त में पट्टिकाणु नहीं होंगे? तो प्यारे बच्चों, पट्टिकाणु रक्त का थक्का बनाने के काम आते हैं। यदि रक्त में पट्टिकाणु नहीं होंगे तो रक्त का थक्का नहीं जमेगा। शरीर के किसी भी भाग में चोट आदि लग जाने पर रक्त लगातार बहता रहेगा, जिससे व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। इसके बाद में केशिकाएं किन्हें कहते हैं? धमनियां और शिराएं ऊतकों में पहुंचकर अत्यधिक पतली नलिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, जिन्हें केशिकाएं कहते हैं। मानव हृदय का नामांकित चित्र बनाएं। तो प्यारे बच्चों, ये आपकी बुक के अंदर से मैंने चित्र लिया है और चित्र दिया गया है, तो ये आपको बनाना सीखना है पेपर के अंदर, पक्का आएगा ऐसा चित्र बनाना, ठीक है। आगे इसके बाद में हृदय क्या है? तो हृदय वह अंग है जो रक्त द्वारा पदार्थों के परिवहन के लिए पंप के रूप में कार्य करता है। यह निरंतर धड़कता रहता है। यह चार कक्षों में बंटा होता है, दो आलिंद और दो निलय। रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो विलियम हार्वे ने की थी। शरीर द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करना क्यों आवश्यक है? तो शरीर में विभिन्न शारीरिक क्रियाएं होती हैं, इन क्रियाओं के फलस्वरूप विभिन्न अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं। ये अपशिष्ट पदार्थ जहरीले होते हैं और शरीर को हानि पहुंचा सकते हैं, इसलिए इन अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना आवश्यक है। आगे मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाओ। तो ये मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र है, जिसके अंदर एक जोड़ी वर्कक है, यहाँ पर एक जोड़ी मूत्र वाहिनी है और ये मूत्राशय के अंदर खुलती हैं, फिर आगे मूत्र मार्ग है। तो यहाँ पर मानव उत्सर्जन तंत्र में निम्नलिखित अंग होते हैं। वर्कक, मानव में एक जोड़ी वर्कक होते हैं, ये सेम की आकृति के मुख्य उत्सर्जन अंग होते हैं। वर्ककों में यूरिया, यूरिक अम्ल अन्य अपशिष्ट पदार्थ रक्त में से छनते हैं। मूत्रवाहिनियाँ मानव के उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ा मूत्रवाहिनी होती है। ये नली की तरह ही संरचनाएं होती है जो वृक्कों में मूत्र को लाती है, उसे मूत्राशय में डालती है। मूत्राशय यह पेशी अंग है जिसमें मूत्र अस्थायी रूप से संचित होता है। मूत्रमार्ग यह पेशी नली है। मूत्रमार्ग के सिरे पर उपस्थित छिद्र में मूत्रमार्ग बाहर निकाल दिया जाता है। एक वयस्क मनुष्य द्वारा प्रतिदिन कितना मूत्र निकाला जाता है? तो एक से एक दशमलव आठ लीटर तक।
इसके बाद में मूत्र के मुख्य घटकों के नाम लिखो तो मूत्र के मुख्य घटक हैं, इसमें पचानवे प्रतिशत जल होता है, दो दशमलव पाँच प्रतिशत यूरिया होती है और अन्य वो दो दशमलव पाँच प्रतिशत होते हैं। इसके बाद में डायलिसिस क्या होता है, इस या इसको अपोहन भी कहते हैं। रक्त में से कृत्रिम वृक्क द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को छान कर पृथक करने की विधि को डायलिसिस या अपोहन कहते हैं। तो जिसके जो वर्कक होते हैं खराब हो जाते हैं उनमें ऐसा किया जाता है। कॉलम ए में दी गई संरचनाओं का कॉलम बी में दिए गए प्रक्रमों से मिलान कीजिए। तो रंध्र का काम क्या है? वाष्पोत्सर्जन करना, जाइलम का जल का परिवहन करना, मूल का काम जल का अवशोषण, फ्लोएम का काम भोजन का परिवहन। तो जाइलम में पहला शब्द जल आता है तो जैसे जल, फ्लोएम में एफ आता है, एफ से फूड, फूड मतलब भोजन। आगे है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हृदय से रक्त का शरीर के सभी अंगों में परिवहन खाली स्थान के द्वारा होता है तो प्यारे बच्चों किसके द्वारा होता है? धमनियों द्वारा। हीमोग्लोबिन खालिस्तान कोशिकाओं में पाया जाने वाला तो आरबीसी लाल रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है। धमनी और शिराएं खालिस्तान के जाल द्वारा जुड़ी होती है तो केशिकाओं के जाल द्वारा जुड़ी होती है। हृदय का लयबद्ध विस्तार और संकुचन क्या कहलाता है? तो हृदय स्पंदन कहलाता है। मानव शरीर के प्रमुख उत्सर्जित उत्पाद क्या है? यूरिया है। पसीने में जल और लवण होता है। वर्कक अपशिष्ट पदार्थों को द्रव रूप से बाहर निकालते हैं जिसे हम खालिस्तान कहते हैं, मूत्र कहते हैं। वर्कों में अधिक ऊंचाई तक जल पहुंचाने के कार्य में खालिस्तान द्वारा उत्पन्न चूषण सहायता करते हैं। चूषण अभिकर्षण बल सहायता कर वृक्षों में बहुत अधिक ऊंचाई तक जल पहुंचाने के कार्य में खालिस्तान द्वारा उत्पन्न चूषण अभिकर्षण बल, तो इसमें वाष्पोत्सर्जन आएगा। सही विकल्प का चयन करें। पादपों में जल का परिवहन कौन करता है? तो जल का परिवहन अभी आपको ऊपर बताया, जाइलम। इसके बाद में मूलों द्वारा जल के अवशोषण की दर को बढ़ाया जा सकता है पंखे के नीचे रखकर, तो इसका आंसर होगा। आगे है पादपों तथा जंतुओं में पदार्थों का परिवहन क्यों आवश्यक है, समझाइए। अपनी शारीरिक क्रियाओं को करने के लिए सभी जीवों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा भोजन से प्राप्त होती है, इसलिए भोजन और ऑक्सीजन को शरीर के सभी भागों में पहुंचाना आवश्यक है। इसके साथ साथ अपशिष्ट पदार्थों को भी इनके उत्पन्न होने वाले बिंदु से लेकर उनके निष्कासित होने वाले बिंदु तक पहुंचाना आवश्यक है। इसलिए सभी जीवों में पदार्थों का परिवहन आवश्यक है। रंध्र क्या होते हैं? रंध्र के दो कार्य लिखें। पौधों की पत्तियों में निचली सतह पर पाए जाने वाले सूक्ष्म छिद्र को रंध्र कहते हैं। रंध्रों के कार्य क्या है? पौधों में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का आदान प्रदान रंध्रों द्वारा ही होता है। रंध्रों द्वारा पौधों में अतिरिक्त जल वाष्पोत्सर्जन द्वारा बाहर निकलता है। क्या वाष्पोत्सर्जन पादपों में कोई उपयोगी कार्य करता है? पादपों में वाष्पोत्सर्जन निम्नलिखित दो महत्वपूर्ण कार्य करता है। नंबर एक, इसके कारण जल का खिंचाव होता है। यह मिट्टी से विशाल वृक्षों में बहुत ऊंचाई तक जल एवं खनिज लवणों के परिवहन के लिए आवश्यक होता है। वाष्पोत्सर्जन पादप को ठंडा रखने में भी सहायक होता है। पौधों में जल एवं खनिज के परिवहन के लिए कौन सा ऊतक उत्तरदायी है? तो जाइलम। पौधों में भोजन परिवहन के लिए ऊतक का नाम क्या है? फ्लोएम। पादपों में जल एवं खनिजों के परिवहन स्थानांतरण का वर्णन कीजिए।
पादप मृदा में जड़ों द्वारा जल एवं खनिज लवणों को अवशोषित करते हैं। जड़ों में मूल रोम होते हैं। मूल रोम जल में घुले हुए खनिज पोषकों के अवशोषण के लिए जड़ों के सतही क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। मूल रोम मृदा कणों के बीच उपस्थित जल के संपर्क में रहते हैं। पादपों में मृदा से जल और पोषक तत्व जड़ों में प्रवेश करते हैं और फिर जाइलम ऊतक द्वारा पौधों के सभी भागों में पहुँचा दिए जाते हैं। वाष्पोत्सर्जन खिंचाव के कारण जल विशाल वृक्षों में ऊंचाई तक चढ़ जाता है। तो यहाँ पर ये एक चित्र द्वारा समझाया गया जल और खनिजों का परिवहन। तो प्यारे बच्चों, ये हैं इस पाठ के प्रश्नोत्तर जो आज हमने यहाँ पर डिस्कस किए। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।